राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। सुबह सुबह का समय हो रहा है, ठाकुर जी को स्नान कराते कराते एक बात की याद आती है मुझे। अक्सर एक क्वेश्चन आता है कि पीरियड्स के टाइम पे दीदी कैसे सेवा करेंगे। ठाकुर जी हमारे छोटे से हैं और बिल्कुल सभी प्रकार का सेवा उनका डेली होता है। पीरियड्स के टाइम पे चार पाँच दिन, किसी किसी के यहाँ पे सात दिन तक भगवान को छुआ नहीं जाता है, कहीं पे तीन दिन तक छुआ नहीं जाता है। तो ऐसे में क्या ठाकुर जी भूखे रह जाएंगे, उनका सोना नहीं होगा, उनका जगना नहीं होगा, घर पर तो कोई नहीं रहता है, क्या कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहला रूल जो मैं बताती हूँ, सुन लीजिए ध्यान से पूरी वीडियो को। इस वीडियो में आपको संपूर्ण सेवा भी दिखाऊंगी कैसे करते हैं, और साथ-साथ में ये भी कोशिश करूँगी कि आपका डिसीजन लेने में थोड़ा ईजी हो। सेवा करना चाहिए या नहीं चाहिए, इसका सिंपली हाँ या ना में कोई उत्तर नहीं होती है। अगर शास्त्र के हिसाब से जाएंगे तो इस समय किसी भी भगवान को, मंदिर को छूना नहीं चाहिए, ना ही भगवान का वस्त्र वगैरह छूना चाहिए। भगवान का रिलेटेड कोई भी चीज़ों से हमें दूर ही रहना चाहिए। केवल मात्र हमें मानसिक सेवा करने का अधिकार रहता है, यानी कि मन ही मन आप ठाकुर जी को स्नान कराए, मन ही मन आप जो है ना ठाकुर जी का भोग लगाए, मन ही मन उनको शयन दीजिए। इसी तरह से डायरेक्ट आप विग्रह को नहीं छुएंगे, पहला। दूसरा है कि अगर आपके घर में कोई भी है, जैसे सुबेरे हस्बैंड है, सुबह निकल जाते हैं, शाम को आते हैं, उनके पास टाइम भी नहीं है, तभी भी आप एक काम कम से कम कीजिए कि सुबेरे बोलिए कि ठाकुर जी को उठा दो, थोड़ी सी गंगा जल छिड़क के एक फल का या किसी चीज़ का भोग लगा दो। शाम को जब वो वापस आते हैं तो कहना कि दोबारा एक बार फल का या सूखा कोई चीज़, बतासा, माखन, मिश्री, कोई एक चीज़ की भोग लगा दो और थोड़ी देर में ठाकुर जी को सुला दो। बस ये दो काम उनसे आप करवा लीजिए, थोड़ी सी गंगा जल छिड़क के शुद्ध करके आप ये दो काम उनसे करवा लीजिए, चाहे बच्चे से, चाहे हस्बैंड से, चाहे कोई और है। अब क्वेश्चन ये आता है कि घर में वो भी नहीं है, बिल्कुल अकेली रहती हूँ, कोई नहीं है, या हॉस्टल में रहते हो, पीजी में रहते हैं, तब क्या करें। तब ऐसा है कि अगर आप पीजी में रहते हैं तो आपका कोई पड़ोसी, कोई फ्रेंड, कोई, कोई भी रहेगा आस पास, आप उनको कह सकते हैं कि सुबह शाम बहुत ही छोटी सी सेवा उस समय किया जा सकता है कि आप खाली उनको उठा दो, गंगा जल छिड़क के स्नान करा के फिर थोड़ी सी भोग लगा दो, रात को थोड़ी सी भोग लगा के सुला दो, बाकी आप मानसिक सेवा कर लीजिए, ठीक है। अगर ये सब कुछ भी संभव नहीं है और आप अपने बच्चे की तरह उनको देखते हैं तो ये संपूर्ण रूप से आपका भाव और आपका डिसीजन होता है कि आप उस अवस्था में भी ठाकुर जी की सेवा करेंगे, ठीक है। तो ये किसी के कहने पे नहीं है कि दीदी ने कहा था इसलिए मैं कर रही हूँ, क्योंकि देखियो जो भी करेंगे ये आपका पाप होगा या आपका पुण्य होगा, ठीक है। आपका मानसिक स्थिति कैसे है उसके ऊपर डिपेंड करता है, आप क्या मनोभाव लेके ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं। माँ अपने बच्चों का सेवा किसी भी अवस्था में, अशुद्ध अवस्था में भी करती है, क्योंकि माँ अपने बच्चों को छोड़ नहीं सकती, ठीक है।
तो ये संपूर्ण रूप से आपका डिसीजन होगा। ऐसे में आप ठाकुर जी को मंदिर में मत रखिए। आप जो है ना, अगर एकांत ही आपको सेवा करना ही है, कुछ भी नहीं मन मान रहे हैं, कुछ भी नहीं कर सकते, तो आप मंदिर में मत रखिए। किसी भी एक शुद्ध जगह में ठाकुर जी को अलग से बैठने की व्यवस्था करें, वहीं पे उनको सुलाए, उन्हें वहीं पे उनको उठाए, वहीं पे उनको भोग लगाए। और जितनी बार ठाकुर जी को स्पर्श करेंगे, उनके पास जाएंगे, उनको भोग लगाएंगे, उनको स्नान कराएंगे, उतने बार लेकिन आपको नहा धो के अलग से शुद्ध वस्त्र पहन के संपूर्ण रूप से स्वच्छ होके आना पड़ेगा। तो ये सेवा कठिन सेवा होती है, ठीक है। तो चाहे वो ठंडे के समय हो, चाहे वो गर्मी के समय हो, आप अशुद्ध अवस्था में हाथ पैर धो के आ गए दीदी बस मुझे इतना ही होगा, तो ऐसा करना है तो मैं बोलूँगी कि मत कीजिए। और ठाकुर जी को जैसे है आप उनको शयन में ही रख दीजिए तीन दिन, उनको बोलिए कि आप वैकुंठ धाम में रहे और मेरा मानसिक सेवा ग्रहण करें, ठीक है। तो मैं किसी को भी ये नहीं कह रही हूँ कि आप किस तरह से सेवा करें, मैं किस सबको यही कहने की कोशिश कर रही हूँ कि जैसा आपका मन कहता है, जैसा आपको सही लगता है, जैसा आपने ठाकुर जी को रखा है, उसी तरह से आप उनकी सेवा ले सकते हैं, ठीक है। शास्त्र के अनुसार पूछेंगे तो ठाकुर जी को उस समय नहीं छूना चाहिए और ना ही उन, उस समय उनकी कोई भी सेवा आप खुद डायरेक्ट कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आज के जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस बात का क्लियरेंस दे पाई हूँ कि आप लोगों को ठाकुर जी की सेवा उस समय कैसे करनी चाहिए। साथ साथ में एक बात का और ध्यान रखें कि इस समय कोई भी खाना पका के अगर आप पूछते हैं ना कि खाना मैं बना दूंगी, कोई और भोग लगा देगा, तो ये भी नहीं होती है। आप जो है ना periods के टाइम पे अलग से सूखा भोग, फलों का भोग, लड्डू वगैरह अलग से रखिए और जो भी उनको भोग लगा रहा है, चाहे आपका बेटा लगा रहा है, चाहे घर में कोई भी और मेम्बर है, हस्बैंड है या कोई भी है, माँ है, तो वो अगर भोग लगा रहे हैं तो वो वो सूखा भोग अलग से लगा देंगे। आपके हाथ से बना हुआ कोई भी खाना इस समय ठाकुर जी को नहीं चढ़ाना चाहिए, ठीक है। और ठाकुर जी का जो भी नियम लिया है उस सभी नियम को अगर आपको मानना ही है, करना ही है, तो मंदिर को स्पर्श नहीं करना, क्योंकि मंदिर में ठाकुर जी के अलावा भी बहुत सारे देवी देवताएं रहते हैं जिनको स्पर्श करने से पुण्य से ज़्यादा कहीं ज़्यादा पाप लग जाता है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। खाली ठाकुर जी के लिए लोग पूछते हैं क्योंकि वो छोटे बच्चे के स्वरूप सेवा उनका होता है और बहुत लोगों का बहुत भाव जुड़ा रहता है, ठीक है। सिर्फ भगवान के जैसे नहीं, बच्चों के जैसा होता है, इसीलिए बार बार ये क्वेश्चन आता है। तो आपको खुद को पूछना पड़ेगा अपने मन से कि मुझे क्या करना चाहिए। मैंने आपको शास्त्र के हिसाब से भी बता दिया, अगर आपका मन ना माने तो किस तरह से करना है मैंने वो भी बता दिया। अब आपको जैसे सही लगता है आप उस तरह से कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को जो संदेश देना चाहते हैं, चाहे क्या वो आप लोगों को पसंद आया है, और मुझे भी कमेंट करके बताना कि आप उन दिनों में सेवा कैसे करते हो। अगर मेरी बात पूछो तो मैं कैसे करती हूँ, मेरी बेटी सेवा करती है, मैंने आप लोगों से कईयों बार शेयर किया है, और अगर वो किसी वजह से नहीं कर पाई, उसका एग्ज़ाम है, तो मेरे हस्बैंड कर देते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।